Hello everyone, welcome to the student channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे वीकली स्टडी प्लान के बारे में, जो कि पिछले वीक में हम लोगों ने वीक नाइन्थ का कंप्लीट किया हुआ है। इस बार हम लोग वीक टेन का वीकली स्टडी प्लान देखेंगे, जो भी ALP Technician की आगामी 2023 में वैकेंसी आएगी उसके रिगार्डिंग है ये। तो सबसे पहले मैं ये बात करना चाहता हूँ कि पिछला जो वीडियो था वो करीब 10 या 11 दिन पहले अपलोड किया जा चुका था। तो उसमें हमने सिर्फ रिवीजन के तौर पे कुछ टॉपिक दिए हुए थे, रिवीजन किया था हम लोगों ने। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को मैंने कहा था उस वीक में आपको पर डे दो प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करने के लिए, तो उसमें सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर और दो चार टॉपिक मैंने हिस्ट्री के दिए हुए थे, बाकी आपको रिवीजन करने के लिए कहा था। तो अब तक जो भी 10 वीक में हमने प्लान बताया है उसके हिसाब से हम लोगों ने अब तक कम से कम 25 से लेकर के 28 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम लोगों ने सॉल्व कर लिया हुआ है। जो लोग पहले वीक से इसको फॉलो कर रहे थे उनकी मैं बात कर रहा हूँ, और जो लोग नए जुड़े हुए हैं अगर वो लोग इस वीकली स्टडी प्लान को फॉलो करना चाहते हैं तो मैं उनसे कहूँगा कि आप वीक फर्स्ट से ही शुरुआत करिए। मैंने बहुत सी चीज़ों को बेसिक बेसिक तरीके से मैंने बताया कि कैसे आपको पढ़ना चाहिए, तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के वो वीडियो वीक फर्स्ट से देख सकते हैं। अभी भी कुछ भी टाइम स्पेंड नहीं हुआ है, बहुत टाइम आपके पास है, आप थोड़ा सा स्पीड बढ़ा के करेंगे डेफिनेटली आप हम लोगों के साथ पहुंच जाएंगे। क्योंकि होता क्या है कि मैं कोई भी वीकली स्टडी प्लान को सात दिन में ही अपलोड नहीं करता हूँ, कम से कम उसमें नौ दिन दस दिन तक का हो जाता है, क्योंकि जो भी मैं एक वीक का जो टारगेट आपको देता हूँ वो एक वीक में कंप्लीट नहीं हो पाता है। बहुत सी चीज़ें रहती हैं जो थोड़ा सा स्लो स्लो स्टार्ट होता है, स्लो लोगों को समझ में आता है और किसी दिन पढ़ाई नहीं हो पाती है, इसलिए वो लोग टाइम दे करके पढ़ते हैं। तो इसलिए मैं दस दिन के बाद ही नेक्स्ट वीक का स्टडी प्लान अपलोड करता हूं। तो अब आइए बात करते हैं इस वीक के स्टडी प्लान को लेकर के। इस वीक में हम थोड़ा सा क्या अलग करने वाले हैं, अब हम लोग कोई भी नया प्रीवियस ईयर पेपर नहीं करेंगे, जो कि मैंने बताया पच्चीस से लेकर के अट्ठाईस प्रीवियस ईयर पेपर अब तक हो चुके हैं। तो अब हम क्या करना है, हमें अब उनकी रिवीजन करना है। तीन प्रीवियस ईयर पेपर को आपको एक वीक में रिवाइज करना है, जो आपने पहले सॉल्व किया हुआ है उसी को फिर से देखना है। और अगर आप लोगों ने सही से उसको पढ़ा होगा, उसको सॉल्व किया होगा, तो बहुत से क्वेश्चन उसमें आपको नए देखने को मिले होंगे और कुछ क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हुए होंगे तो आपने उसमें मार्क किया होगा। आप फिर से उनको सॉल्व करने की कोशिश करिएगा, क्या आप उन सब क्वेश्चनों को हल कर पा रहे हैं या फिर उनको आप ज़्यादा टाइम दे रहे हैं। अगर जहाँ भी गलतियाँ हो रही हैं उसको फिर से सुधार करिए, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और रिवीजन में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो इसलिए मैंने तीन प्रीवियस ईयर पेपर को कह दिया है। अभी तक मैं वीक में अगर सॉल्व करना होता था तो दो ही प्रीवियस ईयर पेपर को कहता था। उसके बाद से अब आते हैं मैथमेटिक्स को लेकर के। मैथमेटिक्स में इस वीक में सिर्फ आपको पढ़ना है सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट। दोनों में से आप क्या करिएगा, सिंपल इंटरेस्ट से सौ क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा और कंपाउंड इंटरेस्ट से सौ क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा। और कोशिश करिएगा अलग अलग टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, तो मुश्किल से सात आठ टाइप मैक्सिमम आपको देखने को मिलेंगे, सात आठ टाइप के। तो हर एक टाइप में आप 10 से 15 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, आपका 200 क्वेश्चन हो जाएगा। डेली अगर 30 क्वेश्चन भी सॉल्व करते हैं तो आपका 200 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। 200 से थोड़ा कम भी रहेगा तो भी चल जाएगा, लेकिन आप दोनों ये चैप्टर इस वीक में कंप्लीट करिएगा। अब आते हैं रीजनिंग को लेकर के। रीजनिंग में पिछले वीक में भी मैंने यही टारगेट दिया हुआ था, करीब एट वाले वीक में, नाइन्थ वीक तो रिवीजन के तौर पे था, एट वाले वीक में मैंने ब्लड रिलेशन, सीटिंग अरेंजमेंट और क्लॉक और कैलेंडर को रिवाइज करने के लिए कहा था। इस बार भी मैं कह रहा हूँ कि ये तीनों चैप्टर आप रिवाइज करिए, क्योंकि ये तीनों चैप्टर इसलिए मैं ज़्यादा फोकस रखता हूँ कि रीजनिंग में यही तीनों चैप्टर हैं, थोड़ा सा भूलते हैं, लेंदी इसमें कैलकुलेशन होता है। इसके अलावा आप लॉजिकल रीजनिंग के जो क्वेश्चन हैं उसको भी आप चाहें तो रिवाइज कर सकते हैं। बाकी प्रीवियस ईयर पेपर आप करेंगे तो उसमें भी आपको कम से कम तीनों पेपर, तीन चार पेपर करेंगे तो उसमें भी आपका करीब पचहत्तर क्वेश्चन, सत्तर क्वेश्चन के आसपास में आपका उसमें भी रिवाइज होगा और उसमें थोड़ा मिक्स्ड तरीके से रिवाइज होता है तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो इस वीक आप इन तीनों चैप्टर के बेसिक कॉन्सेप्ट को रिवाइज करिएगा, हर एक चैप्टर से आप पंद्रह बीस पंद्रह बीस क्वेश्चन भी करिएगा तो आपके लिए फ़ायदा होगा। नेक्स्ट है जनरल साइंस। जनरल साइंस में इस वीक आपको क्या पढ़ना है, सिर्फ एसिड, बेस और साल्ट पढ़ना है। इसमें क्या चीज़ों पे आपको ध्यान देना है, सबसे पहले कि जो इंपॉर्टेंट केमिकल होते हैं उनके केमिकल फार्मूले आप थोड़ा सा कोशिश करिएगा याद करने का, और उनके रिएक्शन से एसिड प्लस बेस के रिएक्शन से क्या बनता है, ठीक है, एसिड प्लस वाटर के रिएक्शन से क्या बनता है, और इस रिएक्शन के बाद क्या निकल के आता है प्रोडक्ट के फॉर्म में, कौन सी गैसें निकलती हैं, किस गैस का स्मेल कैसा है, किस गैस का केमिकल फार्मूला किस तरह से है, और किस केमिकल फार्मूले का साधारण नाम क्या है, केमिकल नाम उनका क्या है, साइंटिफिक नाम क्या है, ये सब चीज़ों से रिलेटेड आप इसमें क्वेश्चन देखेंगे। और एप्लीकेशंस, कुछ केमिकल्स हैं जिनके एप्लीकेशंस हैं, यूजेज हैं, घरेलू तौर पे उनके अलग नाम होते हैं, तो केमिकल नाम उनका अलग होता है, केमिकल फार्मूला आपको याद रहना चाहिए। तो इनसे रिलेटेड आप टॉपिक को इसमें पढ़िएगा, वन लाइनर क्वेश्चन इसमें से देखिएगा, कोशिश करिएगा कम से कम इस चैप्टर से सत्तर अस्सी क्वेश्चन आप सॉल्व करें। और जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं अगर उनको करते हैं जनरल साइंस के जो बुक है आपके पास, तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा इसमें। अब बात करते हैं जनरल नॉलेज और करंट अफेयर को लेकर के। तो इस वीक में आपको क्या करना है, मंथली मैगजीन तो जो मैंने कहा था पढ़ना ही पढ़ना था। दिसंबर मंथ अब कंप्लीट हो चुका है, जनवरी अब कंप्लीट होने वाला है, तो जब से फरवरी लगेगा तो जनवरी का भी करंट अफेयर आ जाएगा। तो आप अभी तक तो दिसंबर का ही पढ़ रहे होंगे, तो इसको अभी जिन लोगों ने कंप्लीट नहीं किया उसको कैसे भी करके इस वीक में आपको कंप्लीट करना है, क्योंकि अगले वीक के जो टारगेट है उसमें मैं जनवरी जनवरी मंथ का करंट अफेयर को मैं उसमें टारगेट में रखूँगा। तो दिसंबर को कंप्लीट करिए आप नोट्स बना के, और कोशिश करिए जो लोग कंप्लीट कर चुके हैं उनको वो लोग रिवाइज कर लेंगे इसको। नेक्स्ट टारगेट में हिस्ट्री और ज्योग्राफी को हम इसमें इंक्लूड कर रहे हैं। इसमें क्या पढ़ना है आपको, ज्वालामुखी पढ़ना है। वर्ल्ड लेवल पे जितनी ज्वालामुखी हैं उनका लोकेशन कहाँ पे है, किस किस जगह पे बसे हुए हैं, ज्वालामुखी से बनने वाले जो पहाड़ हैं जिनकी ऊंचाई ज़्यादा है, ऊंचाई के आधार पे इसको आपको नोट करके रखना है। उसके बाद से थोड़ा सा प्रसिद्ध शहर जो फेमस फेमस वर्ल्ड के जो सिटी हैं, कैपिटल है, वो किस नदी के किनारे बसा हुआ है। खास करके कोशिश करिएगा इंडिया में बहुत फेमस फेमस जो शहर हैं, राजधानियाँ हैं, वो किस नदी के किनारे बसी हुई हैं, उनको आप एक जगह लिख करके रखिएगा, उनको याद करिएगा। आ, सारा तो बहुत सी चीज़ें होंगी, बहुत से फेमस शहर हैं उस किस नदी के किनारे बसे हुए हैं वो तो आपको याद ही होगा। तो कुछ डिफ़िकल्ट नाम होंगे आपको इंडिया में कम से कम पंद्रह बीस नाम मिल जाएंगे, और वर्ल्ड लेवल पे भी अगर आप देखेंगे तो करीब कम से कम वर्ल्ड में भी तो दस बारह याद ही होंगे, नहीं याद होंगे कुछ भी तो पंद्रह बीस नाम उसमें भी आपको इंपॉर्टेंट शहर मिल जाएंगे। तो आप कुल मिला के पच्चीस तीस नाम है, उसको लिख करके रखिएगा, कुछ बार बार रिवाइज करेंगे तो ये भी याद हो जाएगा और इसमें से क्वेश्चन आता है। उसके बाद से विश्व में जो घास के मैदान हैं, तो घास के मैदान तो बेसिकली दस से पंद्रह ही हैं और इसको आप एक जगह लिख करके रखिएगा, याद कर लीजिएगा, ये भी स्टडी जीके के लिए इंपॉर्टेंट है ये। उसके बाद से हिस्ट्री में गवर्नर जनरल और वायसराय, इनके कार्यकाल में जो घटनाएँ हुई हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के लिए, तो उसको आप लूसेंट में ही आप चाहें तो मार्क कर सकते हैं और प्रीवियस ईयर करेंगे तो उसमें भी तो आप आप देखेंगे उसमें क्वेश्चन पूछा जाता है और रिवाइज भी हो जाएगा आपका। तो आप लूसेंट से इसको पढ़ने की कोशिश करिएगा, एक जगह कलेक्टिवली दिया हुआ है, अलग से अगर आपके पास कोई किताब है तो उसमें से भी आप ये चीज़ें देख सकते हैं। चाहे तो आप यूट्यूब पे या फिर गूगल पे भी सर्च करेंगे तो इससे रिलेटेड आपको वीडियो या फिर कंटेंट पीडीएफ के फॉर्म में मिल जाएगा। नेक्स्ट आते हैं बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग पे। तो इस सब्जेक्ट से मैं दो ही चैप्टर इंक्लूड कर रहा हूँ, दोनों सबसे आसान चैप्टर हैं। इसमें पहला है इन्वायरमेंटल साइंस, इसमें पढ़ना होता है, बहुत ही सिंपल है। इसमें आप पीडीएफ के फॉर्म में और कुछ क्वेश्चन भी अगर आप इसमें सॉल्व करेंगे तो भी आपका चीज़ें तैयार हो जाएगी। सेफ्टी तो समझ जाइए आपका बेसिकली एक घंटे का टॉपिक है, एक घंटे में ये चैप्टर इजीली कंप्लीट भी हो जाता है। इसमें जो क्वेश्चन बनते हैं दस बारह क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन से ज़्यादा इसमें बनता नहीं है। आप लेकिन देखेंगे अगर आपके पास किताब होगा तो कम से कम उसमें भी क्वेश्चन दिया होगा चालीस पचास क्वेश्चन, उसको एक बार पढ़ लेंगे, बस इसी में से क्वेश्चन पूछा जाता है। इन्वायरमेंटल साइंस में भी कुछ डाटा है जो कौन से दिवस होते हैं इसमें इन्वायरमेंट से रिलेटेड, ये आपको याद रखना है। इसमें इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो परियोजनाएं हैं, नेशनल पार्क हैं, ये सब चीज़ें भी इसमें आता है, तो उसको भी आप लिख करके रखिएगा या फिर अगर आपके पास नोट्स है तो उसी को रिवाइज कर लीजिएगा। अंत में आते हैं टेस्ट सीरीज़ को लेकर के, तो दो फुल टेस्ट सीरीज़ इसमें CBT वन से रिलेटेड ही आपको देने हैं। अगर आप नहीं दे पाते हैं, एक भी दे लेते हैं तो सफिशियंट है, लेकिन कोशिश करिएगा जितना भी टारगेट मैंने अभी बताया है उसको प्रयास करिएगा कंप्लीट करने के लिए। मैथमेटिक्स में डेली आप कोशिश करिएगा तीस क्वेश्चन से चालीस क्वेश्चन लगाने का, और तीन प्रीवियस ईयर पेपर टोटल वो एक वीक में करना है, सिर्फ रिवीजन करना है। तो रिवीजन को ध्यान में रख के अगर आप दो दिन पे भी एक प्रीवियस ईयर पेपर रिवाइज करते हैं तो भी आपका तीन हो जाएगा। जो भी आपने पहले प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व किया हुआ है उसमें से अगर गलतियां ज़्यादा हो रही हैं, मतलब आप रिवाइज नहीं कर रहे हैं या फिर ध्यान से नहीं पढ़ रहे हैं। इसके अलावा कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, चाहे तो Instagram पे भी the student को फॉलो कर सकते हैं। आईडी है at the rate the student dot study. Thank you, all the best.